तो चलिए सीधा आप रुख कर लेते हैं चंडीगढ़ का, जहां पर कृषि मंत्री jp dalal इस वक्त press conference कर रहे हैं।
हमने किसान के हित में फैसला लिया है और विपक्ष हमेशा भ्रम फैला करके सरकार के ऊपर दोषारोपण करता है, तो इस तरह का माहौल पैदा करके उनकी कोशिश ये होती है कि किसान को संकट हो, कोई ऐसा माहौल पैदा हो जाए कि किसान की फसल औने पौने दाम पर बिके। लेकिन हम ऐसा नहीं होने देंगे। किसान की फसल पूरा MSP पे बिकेगी, किसान को पूरा पैसा मिलेगा। और कोई भारत सरकार के हमारे बीच की बात है, अगर कुछ कम पैसा मिलता है तो उसको हरियाणा सरकार भरपाई करेगी। यही आज का एक विषय था। दूसरा एक विषय मैं और रखना चाहता हूं। बार बार हमारे विपक्ष के नेता ये फसलों की खरीद पर, भाव पर चर्चा करते हैं। मैं आंकड़ों से किसी भी विपक्ष के नेता से जब तक वो चाहें चर्चा करने को तैयार हूं कि उनके वक्त में क्या खरीद होती थी, उनके वक्त में क्या खराबा का पैसा मिलता था, उनके वक्त में कितना बीमे का पैसा मिला था, उनके वक्त में किसान को DBT से कितना पैसा मिला था, कितनी खरीद हुई थी। उस बात पर आज तक किसी भी नेता ने हाँ नहीं की है कि हमारे साथ आंकड़ों पर चर्चा करे। लेकिन सिर्फ बयानबाजी करके, दोषारोपण सरकार पे करके भ्रम फैलाना चाहते हैं। मेरी उनसे प्रार्थना है कि अगर वो अपने आप की उनके वक्त की नीतियों को अच्छा साबित करना चाहते हैं तो अपने किसी नुमाइंदे को, वरिष्ठ नुमाइंदे को मेरे साथ बैठे और सारे पत्रकार वार्ता में अपनी अपनी चर्चा रखें। वो अपने समय की बात बताएं, हम अपने समय की बात बताएं, जनता इसका फैसला करेगी। या छायाकार पत्रकार बंधु हैं, आपके सामने सभी बातें आ जाएगी। यही मुझे आज बताना था। और किसान भाइयों से मैं ये प्रार्थना करता हूं कि बहुत तेज गति से पिछले 3-4 दिन से गेहूं आया है, क्योंकि पहला हफ्ता तो सारा बारिश में भीगा हुआ था। दूसरे हफ्ते में हमारे पास अब कल तक का जो है 17.85 लाख मीट्रिक टन गेहूं आ चुका है, जिसमें से हमने 10.47 की खरीद कर ली है। अब लिफ्टिंग की व्यवस्था चल रही है और सरसों का भी जो है पिछले 2-3 दिन से हम जो भी सरसों मंडी में आती है उसका 80-90% MSP पर खरीद रहे हैं। सिर्फ 10% सरसों बचती है जिसमें कोई मॉइस्चर का इशू है या कोई सफाई नहीं है। तो हम 1,12,000 मीट्रिक टन सरसों की अराइवल हुई है और 17 लाख हाँ, परचेज हमारी 95,847 हुई है। लिफ्टिंग जिसमें से 65,851 मीट्रिक टन कर चुके हैं, ये कल तक का हमारा डाटा है। इसी तरह से 17.85
सर ये सारे आंकड़े दोबारा बता दीजिएगा फिर।
सरसों जो है टोटल अराइवल 1,12,000 मीट्रिक टन की है, जिसमें से टोटल परचेज 95,847 मीट्रिक टन की हुई है और लिफ्टिंग 65,814 मीट्रिक टन की हुई है। गेहूं कल तक 17,85,991 मीट्रिक टन आया है और ज़्यादातर पिछले 4-5 दिन में ही आया है, जिसमें से 10,47,564 मीट्रिक टन की हमने परचेज कर ली है। और कल की परचेज अराइवल है सबसे ज़्यादा हुई है 4,47,838 मीट्रिक टन की एक दिन में। अब अगले 4-5 दिन में हमें उम्मीद है कि रोज़ 4.5 लाख 5 लाख टन आएगी। और पिछले साल से इस बार गेहूं की खरीद ज़्यादा होगी। पिछले साल तो 41-42 लाख मीट्रिक टन ही हुई थी और मुझे लगता है कि इस बार जो हमारी परचेज है गेहूं की 70-80 लाख या 90 लाख तक भी पहुंच सकती है। ये किसानों पे है कि कितना मंडी में लेके आते हैं। हम तैयार हैं खरीदने के लिए, सारी व्यवस्थाएं हमने कर ली है। बारदाने की व्यवस्था है, लिफ्टिंग की, कार्टेज की, स्टोरेज की, और मंडियों के अंदर हमारे वरिष्ठ अधिकारी भी जा रहे हैं। और दो शिकायत आई हमारे पीछे, एक मंडी से आई थी टोहाना से, एक शिकायत आई कैथल से कि किसान के साथ तोल में गड़बड़ की है। उनका हमने लाइसेंस सस्पेंड कर दिया और जांच करके अगर गलत पाएगा तो और उससे भी सख्त FIR दर्ज करके ऐसी कार्रवाई करेंगे। किसान के साथ कोई भी आदमी जाति करेगा उसको किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा। सरकारी अधिकारी है उनके खिलाफ भी हम कार्रवाई करेंगे। धन्यवाद।
गोयल साहब, कल भूपेंद्र सिंह हुड्डा नेता प्रतिपक्ष ने प्रेस वार्ता की, उन्होंने कहा कि वैल्यू कट की जहां तक बात है, तो वैल्यू कट जो पहले किसान अपना लेके आ चुके मंडी में बेच दी, तो उनकी भरपाई कैसे होगी?
मस्टर्ड में ना ये प्राइवेट भी तो 10।
अब तो आपने ये ऐलान।
किसी भी जो भी खरीद हमने की है वो फुल MSP पे की है। किसान को पूरा पैसा मिल रहा है। ये भ्रम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। डे वन से जो हरियाणा सरकार ने खरीद की है वो MSP पे की है। अगर भारत सरकार कम पैसा देती है तो भारत सरकार के हमारे आपस का मामला है, किसान को पूरा पैसा मिले।
सर, जो आप कह रहे हैं कि MSP पे खरीदें, सिर्फ गेहूं के लिए है या बाकी फसलें भी हैं? जैसे
नहीं, गेहूं अभी तो खरीदी हमारी दो चीज़ों की चल रही है, गेहूं की और सरसों की।
सरसों पे भी पूरा देंगे अगर कोई
सरसों पूरा पूरा 5450 रुपये में खरीद रहे हैं।
पूरा, अगर वो खराब भी है थोड़ी सी तो बारिश की वजह से, खराब बारिश की
और यही नहीं, खराब क्यों, खराब का कोई विषय नहीं है, तो सिर्फ साफ सूखा मॉइस्चर का विषय है उसमें।
दूसरा विषय ये है,
इसके अंदर मॉइस्चर, इसमें इस बार पहली बार यह आया है कि इसमें गेहूं में इस बार चमक कम थी और गेहूं में आमतौर पर जो ब्रोकन होता है 6% की लिमिट थी भारत सरकार की FCI की, तो इस बार 6 से करके हमने 18% तक का खरीदने का इजाज़त मांगी है, भारत सरकार ने दे दी है। उन्होंने कुछ राइडर लगाए हैं कि वो टूटे हुए का कुछ कम पैसा देंगे, हमने उनसे बात की है कि आप टूटे हुए का पूरा पैसा दे, वो अगर दे देते हैं तो ठीक है, लेकिन किसान को हम पूरा का पूरा जो MSP है वो पैसा देंगे।
दूसरा विषय ये है कि गिरदावरी अभी तक नहीं हुई, किसान अपने खेत से फसल काट रहा है, रख नहीं सकता, वो खाली हो गए खेत।
ऐसा है
आपके एक मिनट पहले पूरा क्वेश्चन सुन लो, पूरा प्रश्न सुन लो कि क्षतिपूर्ति सहायक आप लगाने जा रहे हैं,
विपक्ष के, मैं समझ गया, मेरी बात सुनिए,
अभी लगाए कहाँ है?
अभी तक वो लगे नहीं है, कब वो लगेंगे, कब गिरदावरी होगी?
मेरी बात सुनिए, आप सुनिए मेरी बात को। विपक्ष के नेता कहते हैं कि 10% गिरदावरी हुई है, उनको जैसे गलतफहमी हो गई, सरकार के आंकड़े उनके पास होते हैं। गिरदावरी करने के पैमाने हमने चेंज कर दिए हैं। गिरदावरी करने के लिए किसान से हम गिरदावरी कराते हैं, पटवारी से हम गिरदावरी कराते हैं, क्षतिपूर्ति सहायक से हम गिरदावरी कराते हैं, सैटेलाइट से।
लगे ही नहीं क्षतिपूर्ति सहायक तो।
आपको क्या पता नहीं लगे,
अच्छा, हमें नहीं
ग्राउंड पे
हम कर रहे हैं।
पता, आप
हम ग्राउंड पे
नहीं, हमारे पास 5 तरह का डाटा इकट्ठा हो रहा है।
हम सारे दिन सरकार में देख रहे हैं,
सैटेलाइट से हम करवा रहे हैं, ड्रोन से हम करवा रहे हैं।
आप क्षतिपूर्ति सहायक की बात कर रहे हैं ना, कहाँ लगे हैं?
हमारे पास वो एक अलग आंकड़ा है, वो आंकड़ा वो लगे या ना लगे।
आपने कहा लगा दिए हैं, उसकी लिस्ट
हमारी गिरदावरी जो है अप्रैल के महीने में पूरी होकर के जो फसल खड़ी है उसकी करके हम डाटा दे करके मई के महीने में हमारा लक्ष्य है कि किसान को पेमेंट दे देंगे। ये
ये
सर मंडियों में तो गेहूं आने लग गया ना, मतलब फसल खराब हो गई, मतलब वो कंपेन से निकलवाएं किसी तरीके से किसान मंडी में तो लेके आनी है, फिर गिरदावरी कैसे कैसे रिपोर्ट है?
हाँ, आने लगे किसी तरह निकाले। हमारे गिरदावरी होने का मतलब गिरदावरी पटवारी करता है। सुनिए एक सेकंड, पटवारी,
पटवारी है ही नहीं सर, दुनिया भर की जगह पटवारी नहीं है जी।
आपको इस चीज की चिंता करने की जरूरत नहीं है। पटवारी गिरदावरी कर रहे हैं, पटवारी की गिरदावरी होके तहसीलदार के पास आ रही है।
मतलब हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है, विपक्ष को चिंता करने की जरूरत नहीं है, फिर कौन आप सवाल कौन करेगा?
हाँ, नहीं, गिरदावरी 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 हो रही है, गिरदावरी हो रही है, गिरदावरी चल रही है।
सरकार करेगा।
हम रोज मॉनिटर कर रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर से हम उन वीसी करते हैं, वो बता रहे हैं कि गिरदावरी का काम जो है, जो फसल खड़ी फसल में ऑलमोस्ट पटवारी ने कर लिया है और उनका नायब तहसीलदार का एसडीएम की जो चेकिंग है वो कर रहे हैं। इस महीने के अंदर पूरा का पूरा डाटा एफसीआर के पास आ जाएगा।
सर ये पिछले सप्ताह भर से जो गर्मी है या धूप है, इसके बावजूद आप ये मानते हैं कि अब सरसों की फसल में नमी होगी? ये मानते हैं? क्योंकि मंडियों में तो किसान को ये कह के उसकी डेयरी वापस लौटाई जा रही है कि नमी है इसलिए
हमने कोई डेयरी वापस नहीं। मैं आपको एक चीज बता रहा हूं कि पिछले दो दिन से 85-90% परचेज हम कर रहे हैं।
और कट किया जा रहा है सर।
प्राइवेट आदमी को सिर्फ 10-12% ही मिल रही है। जब 85-90% मंडी में आए कि हम कर रहे हैं तो वापस कहाँ जा रही है?
गेहूं में से, सरसों में से सर कट हो रहा है 1 किलो 2 किलो पर क्विंटल कट लग रहा है।
आप कोई कट करता है तो गैर कानूनी है, हम उसके खिलाफ एफआईआर लिखवाएंगे। कट करने का अधिकार किसी को नहीं।
अच्छा, अभी तक क्षतिपूर्ति सहायक कितने लगे हैं?
दलाल साहब
ये डाटा मेरे पास अभी नहीं है।
लगे ही नहीं, एक भी नहीं
लगे नहीं, एक भी नहीं
नहीं,
लगा, एक भी नहीं लगा,
लगा। वही मैं जानना चाह रहा था कि
आशा है कि आज तक गिरदावरी क्षतिपूर्ति सहायक के बगैर भी हुई है ना।
तो क्यों लगाए फिर सरकार ने जब लग ही नहीं रहे तो?
हम ये हमारी व्यवस्था में आप लोगों को क्या है, हमें क्षतिपूर्ति सहायक लगवा रहे हैं, ग्राम सेवक से करवा रहे हैं, क्लर्क से करवा रहे हैं, एसडीएम से करवा रहे हैं।
हम लोग कह रहे हैं हमारे लोगों क्या है, तो प्रेस को ही कोई नहीं है तो फिर कर ले अपना जो कुछ करना है,
आपको इससे क्या कष्ट है? हाँ, हमारा हमारा मकसद ये है कि एडिशनल उनको हमने तो उनको एक सुनिए, हमने तो डिप्टी कमिश्नर को ये भी कहा है कि आपको जो अगर ग्रेजुएट है जो हम लगाते हैं उनकी सहायता लेनी तो वो भी ले लीजिए।
वही तो क्राइटेरिया है सर, वही तो
दलाल साहब,
नहीं, क्या कोई
क्षतिपूर्ति अधिकारी वही तो है।
हाँ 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 हाँ,
ऐसा आदेश दे रहे हैं कि अगले 2 दिन में या 3 दिन में सारे लोग डाटा आपको दें कि
एक्सेप्ट कर लो, कोई चीज गलत हो रही है तो
सारे इस महीने के अंदर, अप्रैल के महीने के अंदर सारा डाटा कंपाइल होकर के एफसीआर के पास आ जाएगा। मई के महीने में हम पैसा दे देंगे।
किसानों को ये दर्द है, किसान ये कह रहे हैं कि जब आपके
वो खातों में हो रहा है जी पूरा, यही बात कह रहे हैं हम।
खाते में नहीं हो रहा है।
सर किसानों को ये दर्द है, किसान ये कह रहे हैं कि जब पराली जलाते हैं तो सैटेलाइट बड़ी तेजी से काम करती है, अब जब नुकसान होता है तो सैटेलाइट काम क्यों नहीं करती?
ऐसा है जो हमारे ऊपर हमारे व्यवस्था पे प्रश्न लगाने वाले लोग हैं, उन्होंने अपने शासन के दौरान 10 साल में 1000 करोड़ रुपया भी मुआवजा नहीं दिया। हमने मुआवजे का 4000 करोड़ रुपया दिया है।
ये तो
वो क्या हमारी इसमें व्यवस्था में कमियां ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं,
साहब वही
सर ये जो आपने
लेकिन आंकड़े बोलते हैं, आंकड़े बोलते हैं हम।
विधानसभा वाली बात है, वही विधानसभा वाली बात है कि
हाँ,
आपने चैलेंज दिया है
10 साल का छोड़ दो, अभी वाले की बात कर ले।
क्यों हाँ
सर,
मुआवजा
10 साल तो जो कर
जो आपने
तो किसान चाहता
दिया जब कर दिया
चैलेंज दिया है, ये
ही नहीं है,
हाँ,
क्या चैलेंज है विपक्ष को,
प्राकृतिक आपदा ही तो मजबूर है।
चैलेंज ये है कि हमारी जो नीतियां हैं किसान हितैषी हैं।
किनको चैलेंज दिया है, क्या?
किसानों के सबसे ज़्यादा हमने बीमा के पैसे दिए हैं, किसानों को सबसे ज़्यादा हमने मुआवजे के पैसे दिए हैं, किसानों को डायरेक्ट हम पेमेंट देते हैं, किसानों को मंडियों में सुविधा हम अच्छी देते हैं, किसानों के हर तरह की जो नीतियां हैं, चाहे माइक्रो इरिगेशन की है, चाहे नहरों का बजट 3 गुना किया है, मछली का बजट 10 गुना किया है, गौशाला का बजट 10 गुना किया है, सारे जो
ठीक है,
नहीं।
आंकड़े हैं उन पर बहस
दलाल
आपकी सारी चीजें
करेंगे। जी,
साहब ये बताइए, विपक्ष के सवालों का या मीडिया के सवालों के उस पर आपके हिसाब से चुनौती आपको कोई नहीं दिख रही है?
एक्सेप्टेबल है।
किस चीज़ की?
भाई कहीं कुछ है नहीं।
वो तो कह रहे हैं कि आप लोगों को चिंता करने की जरूरत ही नहीं है।
कोई नहीं, कोई नहीं।
कह तो दिया चिंता करने।
हमने बताया कि मई के महीने में हम किसान के खाते में पैसा देंगे।
दलाल साहब, आज तो मीडिया के सवालों से आप थोड़ा सा उत्तेजित हो रहे हो, सही जवाब नहीं दे पा रहे।
वो तेज नहीं बोलता इसे, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
पर ये बताओ कि हुड्डा की एक डिमांड थी कि किसानों को 50,000 प्रति एकड़ मुआवजा और 500 रुपये प्रति बोनस दिया जाए, क्या वो दोगे?
नहीं, हुड्डा की डिमांड तो है। हुड्डा पहले ये बताए कि हुड्डा ने 10 साल में किसानों को 1000 करोड़ रुपए दिया है, हमने 4000 करोड़ रुपए दिया है।
वो तो हो गया। अब ये जो नुकसान हुआ है उसकी ये मांग है किसानों के प्रति।
वो हुड्डा को मांग करने का उसको हक है।
दलाल साहब एक बात है कि अगर उन्होंने कुछ नहीं दिया था तो 10 साल से घर बैठे हैं ना,
हाँ हाँ, तो पहले माफी तो
हाँ,
तो फिर
मांगे,
नहीं वो
अब छोड़ो ना उनकी माफी के, आप
माफी तो मांगे।
अच्छा, घर बैठा दिया पब्लिक ने
किसानों से माफी मांगनी पड़ेगी, आप नहीं करोगे तो आप किसानों से, किसान का भला देखो ना,
हाँ, किसके? नहीं, हम तो कर रहे हैं, हम तो बिल्कुल निश्चित तौर
मांगते हो
या
पर कर रहे हैं।
माफी आप किसानों से?
राजनीति के अंदर उलझे हो, कांग्रेस बीजेपी खेल रही है।
नहीं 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 नहीं, वो उनको ऐसा है कि जो उन्होंने किसानों के साथ ज्यादती की थी, पहले उसकी माफी मांगे।
तो घर बिठा
दलाल
तो जब
तो दिया किसानों
साहब,
एक मिनट,
ने, इससे
हाँ,
जब किसानों का भला करोगे वो माफी
बड़ी माफी क्या मांगेंगे वो?
हम तो कर ही रहे हैं।
मांगे जब।
हमारी जो नीतियां हैं उनसे मैं कहता हूं कि कंपेयर करें।
एक सर जो मुख्यमंत्री साहब दौरे कर रहे हैं पलवल के, पहले आपके भिवानी जिले में गए, इनका किस तरीके का रिस्पॉन्स आ रहा है सर दौरों का?
बहुत अच्छा योजना है, पहली बार फेस टू फेस लोगों से चर्चा कर रहे हैं और लोगों की गांव में जाके उनकी समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है और इससे जो है हमारा जो लोगों से इंटरेक्शन है टू वे हो रहा है।
तो हुड्डा साहब कह रहे 9 साल पहले गए नहीं, 9 साल हो गए, अब जा रहे हैं।
हुड्डा साहब भी विपक्ष आपके समक्ष
वो आपको
ऐसा
कार्यक्रम कर रहे हैं।
वो इस पे भी करेंगी।
है कि हम तो किसानों के बीच में रहने वाले लोग हैं।
मतलब दलाल साहब, उन्होंने एक आरोप लगाया कि पास दे रहे हैं, पास दे करके लोगों को बिठाया जा रहा है, वो लोग आते हैं उनकी।
तो ये चंडीगढ़ से सीधा लाइव press conference आप देख रहे थे, जहां पर कृषि मंत्री पत्रकारों के सवालों का जवाब दे रहे थे। तो।